आज मैं आप सब लोग से शेयर करने वाले हैं वहती ज्यादा अमेजिंग विडियो यह विडियो डिलेक्टिट है इड से क्लिकिए इड मेकप टुटॉरियल है तो चले काई जल्पी से स्टार्ट करते हैं अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगे और अगर आप इंट्रस्ट्टिट हैं यह मेकप मैंने कैसे किया जानने के लिए तो इस वीडियो में बने रहे न तक और आप अन तक बनते हैं तो इस वीडियो को लाइक ये भीना बिलकुल मन चाहना इसे शेयर करना और मेरे चानल क और फाउंडेशन आज आई बेस इनका सुपर फ्रेश कॉंपक्क एंड सेम स्पॉंज की हल्प से इसे अपने फाउंडेशन को सेट करूंगी करते हैं अपना आइज मेकप लेकिन आइज मेक हम हम कुछ ऐसा करेंगे जो हर रल्की की ड्रेस यानि हर मुस्तिंग ब्यूटिस की ड्रेस के साथ मैच करें एवनी और काफी जादा न्यूट्रल भी हो और सब उस मेकप को अच्छे से कैरी भी कर सकें तो चलिए स्टार्ट क करने के लिए मैं यूस कर रही है अपनी मिस रोस की आइज़ी आइज शेयड़ पैलेक्ट में से यूस कर रही है लाइज ब्राउन शेड अपनी क्रीस आयन पर बले से प्लेस करूंगी इसंहें जो माते कäreसे सेड़ बाउध संविभी अपरों एप्टर ओवे son आपने आ्डर हिए सिर्कुलर इसंवे औस प्लेक्स प्लेस करूनगा ने कि अपनी एडियस की तो रॉक्स्टा पैलेट और इसमें से मैं यूज करूँ है डीप ब्राउन कलर डार्क ब्राउन कलर इसको भी मैं अपने आउटर वी और इनर वी पर प्लेस करके सर्कूलर मोशन में ब्लेंड करूंगी सेम आइच शेड़ो पैलेट में से ब्लैक कलर मेरी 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 आइच शेड़ो पैलेट में स नामे युज़कर अपने इस सेमाइर पर अपने आपने आउटर वी पे प्लेस करूँगी ना ब्लेंड करूँगी and inner वी पे प्लेस करूँगी ब्लेंड नहीं करूँगी ठीक है कि नाव में किसी भी क्लीन पुश्क है थो सारे आई शेड़ उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगे जिससे भी कोई हार शेड़ या लाइन्स ना रहें बहुत ही सीमलेसली सब कुछ ब्लेंड हो जाए कि अपना क्रायलों का कंसीलर जिसमें मेरा शेड है आईवरी कंसीलर को अपने सैंटर और फ्लिट पर प्लेस करूंगी किसी भी स्मॉल ब्रश की एल्प से बहुत ही कम अमाउंट में प्लेस करूंगी जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में दिखा हूँ अगर आप उस तरीके कि अपनी इडिस की पैलेट में से एक्तम लाइट गोल्डन शेड अपने कंसीलर के उपर डारेक्टली इसे डाप डाप करके प्लेस करूंगी प्लेस करूंगी और सारे कलर्स के साथ उसे ब्लेंड करूंगी जिससे भी कोई हार्श एजिस या लाइन्स ना रहे और सब कुछ अच्छे से ब्लेंड हो जाए सारे आईशेड़ो भी फ्लेस ना इस ब्लेस मतना कर्माप अवायो तो नाव मैं यूस करें अपने मिसरोज के आइशायदों पेलिट में से लाइड ब्राउन शेड अपने लोर लेश नाइन पेलेश करूंगी एंसे आइफ निलंगी और ऑसे बहुत हैं परकादी से liner लेश नाइवा घाया बतने हैं यूज़ कर रहे हैं अपना इन कलर का हाइटेक आई लाइनर जिसे मैं बहुत ही अच्छा था विंग लाइनर ड्रॉ करूंगी अपनी पॉर्स आई लैशिस अप्लाइ कर ली है उसके बाद मैं अप्लाइ कर रहे हैं अपना मालिया होगा प्राइमर करें अपने लैक मैं पर्फेक्टिंग का लिक्विड फाउंडेशन आज फेस बेस डॉट डॉट करके अपने फेस पर प्लेस करूंगे और ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्थे से ब्लेंड कर लूँगी हमें यूज कर रहे हैं अपना क्राइलान का कंसीलर अपनी अंडराइस को हाइलाइट करने के लिए जितने भी अपने पेस की हाइस पॉइंट अने हाइलाइट करूंगी अपने बेस को सेट करने के लिए ताकि दे टाइम में बिल्कूल भी हमारा मेकप क्रीज न करें एक दम पर्फेक्ट और मैटिफाइन लुक दें उल्ली पर अपने सीवाना की अल्ट्रा ब्लश पैलेट इसमें मेरा शेड है 03 जिसमें से में यूज करें ब्रॉंजी ब्यूरिफुल कलर अपने पेस्ट को लिए ब्रॉंज करने के लिए करता है मैं यूज करें बूरिफुल बलश पीची कोरल कलर मतल나 बूरिफ। नव। नपू। नपू। नपुमा ग絹ly is you मतल flicky तव नपू। it's time to highlight your face but be careful because it's a day time so hulka hulka like I do a little bit more than my highlighter love it love it like I like your face and highlight your nose highlighting your cupid's pore I will do a little bit more focus अब आज मैं सच में कम हाइलाइट करते हूँ अब आज मैं अपने फेस को हाइलाइट कर लिए बस मैं आपको एक अच्छा सा पॉइंट बताने वाली हूँ जैसे हमने हाइलाइटिंग करी है यह पाउडर हाइलाइटर रेलिक्विड हाइलाइटर नहीं है इसलिए हमारे फेस पे जादा पाप आउट होता है तो उस पाप ब्लेंड किया था अब सेम ब्लेंड का हूँ पूरे फेस पे इस तरीके से रडब डब करेंगे जहां पर भी हमने ब्लॉश, हाइलाइटर, कॉंटॉर जो भी मिसमाच होगा या पाउडरीनेश होगी वो खतम हो जाएगी और बहुत ही एच्छा सटल ग्लोम ही रेगा हमारे हाइलाइटर से तो यह वाले ट्रिप हमेशा ध्यान रखनी है कि अगर आपको प्ले हाइलाइटर को सटल दिखाना तो यह जबर करना है अगर पॉप आट दिखाना है तो skip ही कर सकते हो depends on you यार अब आप मेरा देखना कैसे हो का so yeah it's done आप देख सकते हो कि जो भी पाउग्रीन ऐसी वो कम हो गई है और जो भी finishing थी या सब कुछ mix and match वाली feeling थी वो perfectly आ रही है अगर आ रही है तो मुझे comment section में यार बताना आप तो मुझे comment नहीं करते हो गर अच्छी लगते वीडियो गर end तक देखते हो वीडियो को अगर अभी तक हो वीडियो में तो एक comment तो करे देना कि आपको कैसी लगी यह वीडियो इड मेकप है थोड़ी महनत है समझा करो और गर्ल्स अगर आपको इमेकप अच्छा लगे तो मुझे comment करते है जरूर बताना मुझे बहुत अच्छा लगेगा बहुत बहुत इस तरेंट तो सलेक्स यूर लिप कलर वह अपने ड्रिस के अकॉर्डिंग चूस कर सकते हो किया आपके कोई सेबी कलर की यह तो इस आपके लिपशिड कर सकते हो वह आप पे छोड़ती मैं बिवीडिफुल पिंक कलर लगांगी मैं बिल्कुल सा ओजाएगा और सबके किय पिक यह पिंग और इसक्ट बिंग गलो अगर आपको आज का मेंक आप्ट रोल पसंद आया हो तो आप कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब इस वीडियो को लाइक और प्रेफेंज और सामले के असाथ शेर किसी अनादर एक्साइटिंग वीडियो में तब तक के लिए बाएं टेक केर